यह साथ बात करने केंद्री मंतिरी जनरल विके सिंग साहब अर्वित के जीवाल की ग्रिपतारी के बाद दिली में लगातार आम आपधी पार्टी के लोग हंगामा कर रहे हैं और कह रहे हैं कि केंद्र सरकार और भारती इंता पार्टी दरसल विपक्ष को कुछत्म करना चाह आपने नो के नो टरका दिये एडी क्यों बुला रही है आपको शराब घोटाले की जहां चल रही है शराब घोटाला क्या है सरकार ने एक नई नीती बनाई उस नीती के अंदर जो सरकार जो कमाती थी वो कम हो गया जो प्रावेट रिटेलर कमाते थे वो ज़्यादा हो गया कुस तो गड़ बड़ है फैसला किसने लिया नीतिया जब बदलती है किसी भी प्रदेश के अंदर मुख मंतिर और कैबिनेट करती है अब आप कहें जी मुझे कुछ पता ही नहीं है गलत बात है एडी यही जानने की कोशिश कर दिया ना अब आप उसको अवाइड कर रहे हो उसके बाद एडी को फिर सहरा लेना पड़ा और कि यह तो वैसे बताएंगे नहीं कम से कम एक बार हमारे पास आएं तो सही ताकि पता तो चले तो इसमें इसमें सियासत क्या कोई नहीं है आप लगता है कि आमाद्मी पार्टी और आमाद्मी पार्टी के नेता विक्टिंग पार्ट खेड़ने कोशिश कर रहे हैं देखे गलती किये उसको कवर करने की कोशिश कर रहे हैं और एक साधारन मांसी के तौर पर मैं सिर्फ यह जानना चाहता हूं कि सरकार का पैसा कम करके प्राइवेट पार्टी का पैसा कैसे आप ज़्यादा कर सकते हैं आपने दुनिया भर के शराब की दुकाने खोल दी दिली के अंदर खुब पैसा आया प्राफिट किसको गया सरकार को नहीं गया वे आप इतनी दुकान खोलते सरकार के पास रेविन्यू आता बहुत अच्छी बात है रेविन्यू वेलफेर के अंदर लगता ड्वल आप उ के साथ आपकाहर cut को इस तरीकिसे ता Alors Hak यह कहा जा रहा है किदर सल भारतियंता पार्टी और नरेंद्र मुदि आपके प्रधान मंत्री हमारे प्रधान मंत्री कहा रहा है कि अर्विन के जीवाल स неп JUNषF मैं तो आपको बहुत सिंपल बताया। है हैर यह यह काम आप करते तो आप गृफपार होतें कि नहीं होते हैं? कि अब आप अगर अर्वण्द केजिजिणी वाल हैं। और आप कहे नए सी मुझत तूटन कर रहे हैं उनका उनका अस्तित्व उसी के अंदर है आप कभी दिल्ली के घुटालों के बारे में देखिएगा बहुत सारी चीजें और बहुत सारे ऐसे हैं जो इसका फाइदा उठाया जिन्होंने वो कर्यकरता बन गए उसके बाद विपक्ष के बड़े निता सरद पवार राहूल गा अगये हैं अर्विंद के जिवाल के और केंद्र सरकार पर हमला कर रहा है नरेंद्र बूंदी पर हम यहीं तो आश्चर के बात है जो कल तक उनको गाली देते थे और गाली खाते थे उनसे आज उस सपोर्ट में खड़े हो गए तो आश्चर की बात है सबको चुनाव के अंदर लग रहा है कि किसी न किसी तरीके से न कोई नो कोई मुद्धा उठाया जाए और कॉंग्रेस पार्टी भी इससे पहले शराव गोटाले की बात कर रहे थी कि गलत है आप कैसे सपोर्ट कर दोगे उसको कोई नहीं हर चीज युक्ति संगत नहीं है इल लॉजिकल है बस सिरफ यह कि हां जी हमको दिखाना है कि हम इसके सारे कुछ शायद हमको मिल जाए लोग जिनाओं में हार का डर नरेंद्र मोदी को सता रहा है इसलिए उन्होंने गरपतारी करवा दी अगर किसे को डर सताता तो यह नहीं कहता कि 400 के पार जाएंगे तिक है यह जिनको डर सताता वो यह उल्टी बातें करते हैं जैनल विके सिंग साब थे जो साब तो पर कह रहे हैं दरसल जिनको डर सताता है वो ऐसी बातें कर रहे हैं कर्मयमन रवीज करहाद नीरज पांडे वीपनियूज दिले